जंक्शन और ये सारी चीज़। अभी बात कर लेते हैं Connective tissue के बारे में। Connective tissue अलग-अलग प्रकार के होते हैं। आ, यहाँ पर हम इरेज कर देते हैं और पॉइंटर ऑप्शन से फिर से ओके, लेजर पॉइंटर नहीं पेन, ओके। अब connective tissue के बारे में बात करते हैं, ठीक है। Connective tissue के टाइप क्या है और उसके एग्जांपल्स। देखो connective tissue सबसे, आ, ज्यादा पाए जाने वाले टिश्यू होता है हमारी बॉडी के अंदर, ठीक है। और connective tissue के कुछ एग्जाम्पल मैं नाम लूंगा तो ये क्लियर हो जाएगा। देखो अलग-अलग टाइप की connective tissue हो सकता है, लूज connective tissue हो सकता है, डेंस connective tissue हो सकता है, स्पेशलाइज्ड connective tissue हो सकता है। ये अलग-अलग टाइप के connective tissue, ठीक है। अब देखो ये क्या होता है, लूज connective tissue जो होता है, क्यों लूज? अभी देखो connective tissue का ओवरऑल एक टिश्यू को कनेक्टिव हम कब कहेंगे, जब वो कनेक्टिव वर्ड के मतलब ये होता है वो कनेक्ट करता है राइट किसी चीज को। तो बेसिकली ये टिश्यूज होते हैं जो लिंक करता है एक सिस्टम को और एक सिस्टम से, और बॉडी के कुछ ऑर्गन को पर्टिकुलरली कुछ दूसरे ऑर्गन से, तो उसको हम connective tissue बोलेंगे, राइट। अब ये connective tissue बहुत सिंपल एग्जाम्पल है, लोग ये सारे एग्जाम्पल ऑफ connective tissue है। सबसे कॉमन तो ब्लड है, जो बेसिकली सारे ऑर्गन में एक से एक जगह से दूसरे जगह को कनेक्ट करके रखा है हमारे बॉडी में, राइट। और बेसिकली कोई न्यूट्रिएंट हो वो डिलीवर करना हो सेल्स तक, और कुछ ऑक्सीजन ब्लड में लाना हो उसको सेल तक डिलीवर करना हो, कार्बन डाइऑक्साइड दूसरे सेल से पिकअप करके लंग तक लाना हो, सब कुछ ब्लड करता है। तो ये कनेक्शन की जो काम है, जॉब है, ये बेसिकली करता है, ठीक है। और connective tissue का एक प्रॉपर्टी होता है, ये connective tissue प्रोटीन से बना हुआ होता है ऑब्वियसली। टिश्यू मतलब प्रोटीन, याद रखना, टिश्यू मतलब प्रोटीन। और ये जो connective tissue है, ये connective tissue कौन सी प्रोटीन से बना हुआ होता है? बेसिकली कोलाजेन प्रोटीन होता है, कोलाजेन, कोलाजेन प्रोटीन होता है। और कुछ एग्जाम्पल इलास्टिन भी होता है, इलास्टिन, ठीक है, कोलाजेन और इलास्टिन होता है। मगर ब्लड में आ, ये नहीं पाया जाता। बाकी सारे के सारे जो ये connective tissue है जहां पर कोलाजेन और इलास्टिन मौजूद होता है, ठीक है, एक्सेप्ट फॉर ब्लड। याद रखना ब्लड एक्सेप्शन है जहां पर कोलाजेन और इलास्टिन नहीं है, बाकी सब में कोलाजेन और इलास्टिन है। बेसिकली क्या जॉब होता है कोलाजेन और इलास्टिन की? कोलाजेन तो बेसिकली ये टोटल टिश्यू की स्ट्रक्चर ही मेंटेन करता है, और इलास्टिन जो होता है वो फ्लेक्सिबिलिटी और इलास्टिसिटी मेंटेन करता है वो टिश्यू का, ठीक है। ये हो गया। अभी देखो ये कोलाजेन और इलास्टिन के बावजूद ये जो टिश्यू है उसकी बाहर की तरफ, ये सेल्स की बाहर की तरफ कार्बोहाइड्रेट्स मौजूद होता है, पॉलीसैकेराइड्स, ठीक है, पॉलीसैकेराइड्स मौजूद होता है और मॉडिफाइड पॉलीसैकेराइड्स मौजूद होता है, जिसको हम एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स प्रोटीन और ईसीएम प्रोटीन भी बोलते हैं, ईसीएम बोलते हैं। ईसीएम में प्रोटीन्स मौजूद होता है, उसके साथ साथ मॉडिफाइड कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, जो कार्बोहाइड्रेट को मॉडिफाई करके वहां पर स्ट्रक्चर में ऐड किया जाता है। अभी देखो ये connective tissue में तीनों टाइप, लूज, डेंस और स्पेशलाइज, इसके बारे में बात करें। लूज connective tissue लूज connective tissue का मतलब ये होता है जब सेल्स, जो सेल्स है वो लूजली अरेंज्ड है, मतलब वो टाइटली प्लेस्ड नहीं है। देखो जब हम टिश्यू ड्रॉ करते हैं ना, ऐसे टिश्यू ड्रॉ करते हैं, मतलब एक सेल के साथ एक सेल को ऐसे ऐसे कनेक्शन में देख के हम पिक्चर्स भी देखोगे तो ऐसे ही नजर आएगा, राइट। तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। और सेल्स ऐसे नहीं होता है कि एक सेल ऐसा हो गया, एक सेल ऐसा हो गया, इतना लूज पैक नहीं होता है, कुछ कुछ जगह को छोड़कर। सो कुछ कुछ टिश्यू होता है जो एरियोल, जैसे कि ये लूज connective tissue हो सकता है, जैसे कि areolar tissue. Areolar tissue example देखो, स्किन के नीचे एग्जैक्टली स्किन एक प्रोटेक्शन लेयर है हमारा, स्किन के एग्जैक्ट निचले हिस्से में जो टिश्यू है वहां पर जब कोई इन्फेक्शन होता है या फिर कोई वुंड होता है या फिर नहीं भी होता है तो ब्लड सर्कुलेशन में यहाँ पर आ जाता है कुछ कुछ मैक्रोफाज, मास्ट सेल्स, लिम्फोसाइट्स। ये सारे जो सेल्स है ये हमारे इम्यून सिस्टम के सेल्स हैं और ये सेल्स, इस सेल्स को हम एरियोलर टिश्यू कह सकते हैं, एरियोलर और लूज connective tissue, ठीक है। या फिर ये स्किन के नीचे आप देख सकते हो जो फ्रेमवर्क बना होता है, स्किन के नीचे फ्रेमवर्क, उसको हम फाइब्रोब्लास्ट बोलते हैं, जो फाइबर प्रोड्यूस करता है, फाइब्रोब्लास्ट टिश्यू, वो भी लूज एरियोलर टिश्यू होता है। तो एरियोलर टिश्यू हो गया, लूज टिश्यू के एग्जांपल लिख देता हूं मैं यहां पर, एरियोलर, एरियोलर टिश्यू एग्जाम्पल कह दिया फाइब्रोब्लास्ट जो स्किन के नीचे, या फिर अब देखो मैक्रोफाज, मास्ट सेल्स, ये सारे एग्जाम्पल ऑफ एरियोलर टिश्यू। और एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू भी एग्जाम्पल होता है। देखो यहाँ पर areolar tissue, areolar connective tissue ये हो गया, बहुत लूजली, एक सेल यहाँ एक सेल, सो ऐसे दो सेल अलग अलगली प्लेस्ड है। Connective tissue जो एडिपोज टिश्यू है, देखो ये एडिपोज टिश्यू है जहां पर सेल्स मौजूद है, यहाँ पर एडिपोज टिश्यू भी लूजली पैक्ड होता है, उतना डेंस पैक नहीं होता है, ठीक है। तो ये सारे लूज connective tissue हो गया। एडिपोज टिश्यू भी स्किन के नीचे ही होता है जो फैट को स्टोर करता है बेसिकली, और ये बेली के, अ, हिस्से में ज़्यादा पाए जाते हैं जहाँ पर फैट स्टोर होता है, जो न्यूट्रिएंट, अ, यहाँ पर होता है फैट के तरह यहाँ पर स्टोर्ड होता है, ठीक है। तो फैट स्टोर करके रखने की एक प्रयास होता है बॉडी की, जब बॉडी के अंदर, अ, डेफिशिएंसी ऑफ एनर्जी होगा तब जाके ये फैट को यूटिलाइज करके एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, राइट। तो ये दोनों एग्जाम्पल होता है लूज connective tissue. अभी बात करते हैं डेंस connective tissue. डेंस मतलब जो फाइबर्स होता है टिश्यू का बहुत टाइटली कॉम्पैक्टली पैक्ड होगा। तो एग्जाम्पल फॉर सच क्या होता है, रेगुलर जो, अ, टिश्यू होता है कोलाजन, बेसिकली ये बना होता है कोलाजन फाइबर से, और कोलाजन एक प्रोटीन है जो फाइब्रस प्रोटीन है। तो ऐसे कोलाजन फाइबर से बना हुआ कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर, देखो ये फाइब्रस connective tissue हो गया, फाइब्रस connective tissue, ठीक है। और एग्जाम्पल क्या होता है फाइब्रन कनेक्ट, फाइब्रस connective tissue की? फाइब्रस connective tissue की एग्जाम्पल होगा, दोनों एग्जाम्पल यहां पर मैं लिखता हूं, टेंडॉन्स और एग्जाम्पल लिखता हूं लिगामेंट्स।
ठीक है, टेंडन हो गया, लिगामेंट हो गया। अब क्या फर्क क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना, टेंडन और लिगामेंट में डिफरेंस क्या है, स्टार मार्क करके रखो। टेंडन मतलब जो एक स्ट्रक्चर ऑफ मसल, एक, एक मसल बोलते हैं, टिश्यू बोलो, एक टिश्यू जो स्केलेटल मसल को बोन के साथ जोड़ता है, मसल को बोन के साथ जोड़ता है, वो है टेंडन। तो muscle and bone M B वो होता है टेंडन। और लिगामेंट क्या होता है, जो बोन को बोन के साथ जोड़ता है, बी बी इज लिगामेंट, ठीक है। सो टेंडन मसल को बोन के साथ जोड़ता है, लिगामेंट बोन को बोन के साथ जोड़ता है। तो इसको याद रखने के लिए हम बोलते हैं बल्ब। बल्ब याद रखो, बी एंड बी, बी से स्टार्ट बी से end, B for bone, B for bone and L is in the middle, L मतलब लिगामेंट। तो लिगामेंट दोनों बोन को एक साथ एक जोड़ता है, तो बल्ब याद रखना, ठीक है, बल्ब याद रखना तो याद रह जाएगा कि बोन के साथ बोन लिगामेंट, और दूसरा मतलब बोन के साथ मसल, स्केलेटल मसल हो गया टेंडन। बस, बहुत इजी, आसान तरीका। अब चलो बात करते हैं और एक और आखिर तक specialised connective tissue. Specialised connective tissue मतलब देखो ऐसा टिश्यू जिसका स्पेशल फंक्शन है, ठीक है। अब स्पेशल फंक्शन मतलब यहां पर इसमें भी, अ, देखो एग्जाम्पल क्या हो सकता है, कार्टिलेज। और एक चीज टेंडन लिगामेंट तो हो गया, अब आ गया था कार्टिलेज, ठीक है। तो कार्टिलेज हो जाए स्पेशल, अ, सो ये एग्जाम्पल एक कार्टिलेज है, कार्टिलेज सेल, अ, टिश्यू की एक माइक्रोस्कोपिक इमेज है, ये स्पेशलाइज्ड, अ, Connective tissue हो जाता है। कार्टिलेज के बिना और भी बात करें तो बोन, हार्ड, अ, जो होता है बॉडी की बोन्स और ब्लड, ठीक है, ये भी होता है, अ, connective tissue, specialised connective tissue, bones और ब्लड्स एंड कार्टिलेज, ठीक है, ये सारे सारे। अब बात करो, देखो कार्टिलेज के बारे में पर्टिकुलरली बात करते हैं तो यहाँ पर देखो कार्टिलेज के एग्जाम्पल, यहाँ पर एक एग्जाम्पल है। सो कार्टिलेज का जो मेन फंक्शन है बॉडी में वो क्या है पता है? बेसिकली जो कंप्रेशन होता है, जब हम मत, मतलब दौड़ रहे हैं या फिर कहीं से जंप कर दिया, खेल कूद रहे हो, ऐसे एक जंप कर दिया और जाके गिरा एक छह फुट आठ फुट ऊपर से नीचे, हम, हम फिर भी बॉडी के जो बोन्स हैं, जो भी अलग-अलग टिश्यूज हैं, वो ब्रेक ज़्यादातर कंडीशन में नहीं होता है, अगर अर्ली एज, अभी की एज में आप ये करता हो, कर, करते हो तो। तो इसको रे-, मतलब जो कंप्रेशन होता है ना, जब हम किसी, अ, फिजिकल ये, अ, प्रेशर डालते हैं बोन के ऊपर या फिर टिश्यूज के ऊपर, तो जो कंप्रेशन है उसको रेजिस्ट करने में कार्टिलेज हमारा मदद करता है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट्स। कॉन्ड्रोसाइट्स, देखो जब ये टर्म साइट्स लगता है किसी टर्मिनोलॉजी के एंड में, उसका मतलब होता है उसका सेल्स। जैसे कि हेपाटोसाइट मतलब हेपाटिक सेल, मतलब हेपा, एनीथिंग रिलेटेड टू हेपा मींस क्या होता है, लिवर। हेपाटोसाइट्स मतलब लिवर सेल, ठीक है। तो जैसे कि Chondrocytes here, chondrocytes. Chondrocytes के एग्जाम्पल मतलब कार्टिलेज की सेल्स को कॉन्ड्रोसाइट्स बोलते हैं। और ये बहुत छोटे छोटे सेल्स हैं, मगर ये जो कंप्रेशन होता है उसको रेजिस्ट करता है। अब देखो कार्टिलेज एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो फुली बोन तो नहीं है। बोन और कार्टिलेज में एक डिफरेंस, एक फर्क है। बोन्स बहुत हार्ड होता है, ठीक है। तो मैंने बताया कार्टिलेज है, लिख देता हूं मैं, कार्टिलेज हो गया, स्पेशल Connective tissue बोन हो गया और ब्लड, ठीक है। तो कार्टिलेज और बोन में क्या फर्क है? देखो बोन्स तो बहुत हार्ड है, हमें पता है क्या है, हार्ड है। तो बोन्स किस चीज से ज्यादातर बना हुआ होता है? यहाँ पर कैल्शियम, कैल्शियम की सॉल्ट होता है ना, कैल्शियम सॉल्ट से बना हुआ होता है, और कोलाजन फाइबर भी होता है यहाँ पर। और बोन क्या प्रोवाइड करता है? एक स्केलेटन, एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, बॉडी के एक फ्रेमवर्क जिसके ऊपर बॉडी का और भी सारे मसल्स और चीजें अटैच होता है, ऑर्गन सिस्टम्स, वो हेल्प करता है। बोन हेल्प्स इन लोकोमोशन, मतलब मूवमेंट, हमको एक जगह से दूसरी जगह जाना हो और भी सारे जो ऑर्गन स्ट्रक्चर्स है उसको प्रॉपरली प्रोटेक्ट करना भी इसका काम होता है। और बोन्स के जो सेल्स है उसको क्या कहते हैं हम? ऑस्टियोसाइट्स। रिमेंबर ऑस्टियोसाइट्स। देखो फिर से साइट्स आ गया। तो बोन्स जो सेल से बनते हैं उसको ऑस्टियोसाइट्स कहते हैं, और कार्टिलेज जो सेल से बनता है उसको हम कॉन्ड्रोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। ये है। तो बोन्स का जो ऑस्टियोसाइट्स है वो बेसिकली थोड़ा साइज में ज्यादा बड़ा होता है कंपेयर टू कॉन्ड्रोसाइट्स। कॉन्ड्रोसाइट्स का साइज और भी छोटा होता है, ठीक है। तो बोन्स हेल्प करता है मसल मूवमेंट में, ठीक है। और ये अलग-अलग टाइप का है, जैसे कि हाथ की बोन्स ले लिया आपने एग्जाम्पल के तौर पे, आ, हो गया एग्जाम्पल फीमर, अल्ना, लाइक अलग-अलग एग्जाम्पल मैंने बता सकता हूँ। तो ये वेट बेयरिंग स्ट्रक्चर्स भी होता है, ठीक है। और बोन की और एक फीचर होता है कि बोन मैरो जो स्ट्रक्चर है वो रेड ब्लड सेल प्रोड्यूस करता है, बॉडी की आरबीसी। तो आरबीसी और रेड ब्लड सेल तैयार भी बोन के अंदर, बोन मैरो में होता है, ये बोन। और कार्टिलेज के बारे में बात करें तो कार्टिलेज कहां पाए जाते हैं? जो बोन की तरह उतना हार्ड नहीं है, फ्लेक्सिबल है। तो कहां फ्लेक्सिबल बोन्स की तरह स्ट्रक्चर मिलते हैं? हमारे कान। आप बेंड कर सकते हो, राइट। फिर अब जब रिलीज कर दोगे देखोगे उसका जो स्ट्रक्चर पहले जैसा हो जाता है, राइट। आप उसको ऐसे दबाओ और उसको छोड़ दो तो पहले जैसा हो जाएगा। तो ये होता है कार्टिलेज, बहुत फ्लेक्सिबल होता है कार्टिलेज। और कुछ कुछ जैसे कि हमारे बॉडी में कुछ कुछ जगह पे कार्टिलेज है, कान में कार्टिलेज है, ठीक है, ईयर जॉइंट्स जो है कार्टिलेज होता है यहाँ पर, टिप ऑफ द नोज, नाक के सामने हिस्से में कार्टिलेज होता है, ठीक है। और बोन्स जिस जगह जगह पर कनेक्ट होता है ना, बोन सॉकेट और जॉइंट जहां पर हो वहां पे भी कार्टिलेजेस होते हैं। जैसे कि हो गया घुटना हो गया, वहां पर कार्टिलेज मिलेगा आपको। तो ऐसे ऐसे जॉइंट्स पे कार्टिलेज होता है ताकि मूवमेंट फ्लॉलेस हो, हो सके, मूवमेंट बहुत ये फ्लेक्सिबल है। और कुछ कुछ प्राणी, कुछ कुछ एनिमल्स में तो ये पूरा बॉडी कार्टिलेजिनस होता है। बता सकते हो एक एग्जाम्पल?
एक ऐसा एग्जाम्पल ऑफ एनिमल जहां पर ये बॉडी कार्टिलेजिनस है, एग्जाम्पल होता है शार्क्स। शार्क, शार्क की बॉडी ऐसे कार्टिलेजिनस होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? कॉन्ड्रिक्थिस। कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टिक्थिस दोनों टाइप का होता है ना फिश में। तो कॉन्ड्रिक्थिस टाइप जैसे कि शार्क बॉडी कार्टिलेजिनस होता है, ठीक है। तो कार्टिलेज को भी अगर हम देखें तो कार्टिलेज का भी अलग-अलग टाइप होता है। कार्टिलेज का अलग-अलग टाइप है, अलग-अलग एग्जाम्पल ऑफ कार्टिलेज होता है, ठीक है। अब उसके बारे में, अ, अब या पढ़ भी सकते हो, यहाँ पर नहीं, इट डिपेंड्स। अभी देखो कार्टिलेज मैं बता देता हूँ एक बार फिर भी, क्योंकि वो एम्स के लिए या फिर कोई ऐसे neet एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। तीन टाइप के कार्टिलेज हम देख पाते हैं नॉर्मली। एक तो होता है फ्लेक्सिबल जो होता है hyaline cartilage, okay, hyaline cartilage जो फ्लेक्सिबल एंड रेजिलिएंट होता है, ठीक है। तो कॉन्ड्रोसाइट्स जो इसके अंदर होता है वो ऐसे गोल गोल कॉन्ड्रोसाइट्स होता है, ठीक है, और इसके अंदर कोलाजन रहता है एज अ फाइबर। ये हो गया हाइलिन कार्टिलेज। और सेकंड टाइप होता है इलास्टिक कार्टिलेज। इलास्टिक कार्टिलेज जो हाईली बेंडेबल होता है, जिसको बेंड किया जा सकता है। एग्जाम्पल एपिग्लॉटिक्स, हमारे एपिग्लॉटिस, लैरिंग्स जो वॉइस बॉक्स है और कान की बाहर की तरफ का हिस्सा जो बेंड कर सकते हैं। और बेंड मतलब वो ऐसे फ्लेक्सिबल है क्योंकि बेंड करने के बाद छोड़ दोगे तो पहले जैसा स्ट्रक्चर हो जाएगा, तो ये इलास्टिक कार्टिलेज हो गया। और फाइब्रो कार्टिलेज एफसी, फाइब्रो कार्टिलेज ये बेसिकली जिन्हें जो मैंने बताया आपको कंप्रेशन को रेजिस्ट करता है और टेंशन को रेजिस्ट करता है, ठीक है। तो इसमें बहुत ही थिक कोलाजन फाइबर रहता है और यहां पर बेसिकली बहुत से रो में कॉन्ड्रोसाइट्स, एक के बाद एक, एक के बाद एक कॉन्ड्रोसाइट्स का लेयर रहता है, ठीक है। कहां पर रहता है? नी, घुटनों के जॉइंट, वहां पर ये मौजूद होता है। तो हो गया तीनों प्रकार की, hyaline cartilage HC, elastic cartilage EC and fibro cartilage FC. चलो, तो कार्टिलेज के बारे में डिटेल्स तो यहां पर जानकारी हो चुका है और ये चीज, अ, खत्म करता है। और एंड होता है ब्लड। ब्लड भी एक example of specialised connective tissue. और ब्लड के बारे में क्या बताना, अलग-अलग बात, अलग-अलग चीज, ब्लड के बारे में एक पूरा लेक्चर लगेगा, मगर फिर भी ब्लड यहां पर क्या काम करता है, यू नो फ्लूइड, इसको हम फ्लूइड कलेक्टिव, अ, connective tissue बोलते हैं। तो बेसिकली ब्लड के अंदर प्लाज्मा और प्लाज्मा के अंदर red blood cell, white blood cell, platelet, सब कुछ मौजूद होता है, अलग-अलग फंक्शंस होता है। रेड ब्लड सेल्स का फंक्शन क्या होता है? ऑक्सीजन को कैरी करना और शरीर के अलग-अलग हिस्सों में पहुंचाना। व्हाइट ब्लड सेल्स का क्या फंक्शन होता है? इम्यून सिस्टम बिल्डअप करना। और प्लेटलेट का फंक्शन होता है ब्लड कोआगुलेशन को करना। बस फंक्शंस याद रखना, बाकी का तो ऑब्वियसली दूसरे चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी देखो बात करते हैं यहां पर टिश्यूज के बारे में। चलो स्टार्ट करते हैं टिश्यू के बारे में। तो ये तीन एग्जांपल अब दिखा, hyaline cartilage, fibro cartilage, elastic cartilage कैसे दिखता है दिखा है हमने एग्जांपल। फाइब्रो कार्टिलेज में देखो सबसे कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर दिखता है, हाइलिन में सबसे लूज और इलास्टिक में बहुत, अ, ज्यादा कोलाजन फाइबर की इंटरेक्शन होता है, राइट, ओके।
If you like this video, please hit the like button, share this video with your friends and subscribe to this channel to get more videos like that in future. Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि सब मिलके प्रिपरेशन कर पाए और all the best for the upcoming exam. Thank you, bye.